हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज हम बात करेंगे 13 January 2023 से बनने वाले सभी प्रकार के Current Affairs के बारे में। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किस कर्नाटक के किस स्थान पर 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया गया? तो ध्यान रखेंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 12 January को 12 January 2023 को स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस राष्ट्रीय युवा दिवस के उपलक्ष्य में कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया गया। राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 January से 16 January तक आयोजित किया जाएगा और इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में किया गया। ध्यान रखेंगे, हुबली धारवाड़ को कर्नाटक का जुड़वा नगर भी कहा जाता है। तो राष्ट्रीय युवा दिवस 2023 की जो थीम रखी गई है वो थीम है विकसित युवा विकसित भारत। ध्यान रखेंगे, थीम बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, इसको आपको बिल्कुल तैयार करना है। एग्जाम में थीम बहुत ज़्यादा पूछी जाती है हर हर चीज़ के बारे में। तो इस वर्ष राष्ट्रीय युवा दिवस 2023 की जो थीम है वो है विकसित युवा विकसित भारत। तो 26वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया है कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में। प्रधानमंत्री द्वारा किस तिथि को Ganga Vilas Luxury Cruise को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जाएगा? तो ध्यान रखेंगे, प्रधानमंत्री द्वारा 13 January 2023 को, यानी कि आज, भारत के five star luxurious river cruise Ganga Vilas को हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया जाएगा। तथा ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी, जिसके को काशी भी कहा जाता है, से चल करके असम के डिब्रूगढ़ तक की यात्रा पूरी करेगा। और यह इसका ये रूट है। ये वाराणसी से होता हुआ पटना से होते हुए कलकत्ता और फिर वहाँ से बांग्लादेश होते हुए सीधे असम असम के डिब्रूगढ़ तक जाएगा। और ये लगभग लगभग 3200 किलोमीटर की यात्रा करेगा तथा 27 नदियों से होकर ये गुजरेगा और 51 दिनों का इसका जो है रूट यात्रा रहेगी। तो जानते हैं गंगा क्रूज के लग्जरियस क्रूज गंगा विलास के बारे में। तो क्रूज की जो यात्रा अवधि है वो है 51 दिनों की। ध्यान रखेंगे, जो गंगा विलास जो भारत का लग्जरियस क्रूज है, इसका नाम गंगा विलास रखा गया है। ये भारत का पहला रिवर नदी क्रूज है। ध्यान रखेंगे, गंगा विलास ये आज 13 January को प्रधानमंत्री के द्वारा 13 January 2023 को प्रधानमंत्री के द्वारा काशी से इसको रवाना किया जाएगा। शुरू में इसमें स्विस यात्री यात्रा करेंगे। इसकी यात्रा अवधि 51 दिनों की है।
इक्यावन दिनों की इसकी यात्रा अवधि है, ध्यान रखेंगे। और यह बत्तीस सौ किलोमीटर की यात्रा करेगा, बत्तीस सौ किलोमीटर की यात्रा करेगा। इसका जो रूट होगा वो गंगा, भागीरथी, हुगली रिवर सिस्टम से होते हुए, जो नेशनल वाटर वे नंबर वन है, से होते हुए कलकत्ता से धुबरी, जो इंडो बंगाल प्रोटोकॉल रूट को तय करेगा और ब्रह्मपुत्र नेशनल वाटरवे टू से होकर गुजरेगा तथा इस प्रकार यह इसके रास्ते में कुल सत्ताईस नदियाँ पड़ेंगी। प्रमुख नदियाँ जो उसके रास्ते में होंगी वो होंगी गंगा, भागीरथी, हुगली, विद्यावती, मातला, सुंदरवन रिवर सिस्टम, मेघना, पद्मा, जमुना और ब्रह्मपुत्रा। पाँच प्रदेशों से होकर गुजरेगा और साथ में एक देश बांग्लादेश से होकर ये गुजरेगा, जो पाँच प्रदेश है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की काशी से अपनी यात्रा शुरू करेगा। यहाँ से होते हुए बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और फिर बांग्लादेश से होते हुए ये भारत के असम पहुँच, असम के डिब्रूगढ़ तक जाएगा, डिब्रूगढ़ तक जाएगा। इसके रास्ते में जो, इसके पड़ाव में जो, रास्ते में जो मुख्य पड़ाव होंगे वो हैं वाराणसी, वाराणसी काशी से आज रवाना किया जाएगा, होते हुए पटना, कोलकाता, फिर बांग्लादेश के ढाका, भारत के गुवाहाटी, डिब्रूगढ़ होते हुए कुल ये पचास प्रमुख पर्यटक स्थलों की यात्रा करेगा। इसमें शामिल किए गए हैं। काशी से डिब्रूगढ़ के लिए एक क्रूज 13 जनवरी 2023 को यानी कि आज ये रवाना किया जाएगा और इसके असम के डिब्रूगढ़ पहुँचने की संभावित तिथि 1 मार्च 2023 है। तो ध्यान रखेंगे, गंगा विलास भारत का पहला नदी क्रूज और यह एक फाइव स्टार रिवर क्रूज है। फाइव स्टार रिवर क्रूज है जो सभी सुख सुविधाओं से संपन्न है और पर्यटन की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण पड़ाव होगा भारत के लिए यह। नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना को क्या नाम दिया गया है? तो ध्यान रखेंगे, नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का जो नाम है वो है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ये नाम रखा गया है नई एकीकृत खाद्य सुरक्षा योजना का, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। और इसको, इसका शुभारंभ 1 जनवरी 2023 से कर दिया गया है। गृह मंत्री अमित शाह द्वारा नई दिल्ली में एक समारोह में क्रांतिकारियों the other story of how India won its freedom पुस्तक का विमोचन किया गया। पुस्तक के लेखक कौन है? तो ध्यान रखेंगे, इस पुस्तक को संजीव सान्याल के द्वारा लिखा गया है। Revolutionaries the other story of how India won its freedom पुस्तक का विमोचन अभी हाल में ही गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा किया गया, जो संजीव सान्याल के द्वारा लिखी गई। इसके लेखक है संजीव सान्याल।
Henley Passport Index 2023 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया? तो ध्यान रखें, Henley Passport Index 2023 में भारत को पिचासीवां स्थान दिया गया है तथा इस इंडेक्स में पहले स्थान पर जापान और सबसे अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान को रखा गया है। Henley Passport Index 2023 में पहले स्थान पर कौन सा देश रहा? तो ध्यान रखिए, Henley Passport Index 2023 में पहले स्थान पर जापान को रखा गया है, जापान पहले स्थान पर है, जबकि दूसरे स्थान पर संयुक्त रूप से सिंगापुर और दक्षिण कोरिया है एवं तीसरे स्थान पर संयुक्त रूप से जर्मनी और स्पेन है। भारत को इसमें पिचासीवां स्थान दिया गया है और सबसे अंत में अफगानिस्तान को शामिल किया गया है। सबसे अंत में इस इंडेक्स में अफगानिस्तान को रखा गया है। क्षीर भाग्य योजना किस राज्य में लागू है? तो क्षीर भाग्य योजना कर्नाटक राज्य में लागू है। ध्यान रखिए, क्षीर भाग्य योजना के अंतर्गत के अंतर्गत स्कूलों के बच्चों में कुपोषण को दूर करने के लिए सरकारी स्कूलों में पैंसठ लाख और आंगनवाड़ियों में उनतालीस लाख बच्चों को दूध उपलब्ध कराया जाएगा। और ये भी ध्यान रखेंगे भी हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री अमित शाह ने कर्नाटक के मांड्या में एक मेगा डेयरी का उद्घाटन किया, जिसमें 260 करोड़ रुपए की लागत से शुरू की गई। इस मेगा डेयरी में प्रतिदिन 10 लाख लीटर दूध का प्रसंस्करण किया जाएगा और इसको आगे बढ़ा करके 14 लाख लीटर कर दिया जाएगा। इसकी क्षमता प्रतिदिन 14 लाख लीटर की होगी। तो क्षीर भाग्य योजना का संबंध है कर्नाटक राज्य से, जो बच्चों को, स्कूली बच्चों को दूध उपलब्ध करवाएगी ताकि उन, उनको उनके, उनमें से कुपोषण को दूर किया जा सके। ग्यारह व बारह जनवरी से दो दिवसीय Global Investors Summit का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो मध्य प्रदेश के इंदौर में 11 से 12 जनवरी को Global Investors Summit का आयोजन किया गया। इस समिट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया। इसके उद्घाटन सत्र में सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी और गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली शामिल हुए। ध्यान रखें कि हाल ही में इंदौर में सत्रहवां भारतीय प्रवासी दिवस सम्मेलन का भी आयोजन किया गया था, जिसके मुख्य अतिथि गुयाना के राष्ट्रपति डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली थे। Global Investors Summit की थीम रखी गई है मध्य प्रदेश भविष्य के लिए तैयार राज्य। और Global Investors Summit में कुल पैंसठ से अधिक देशों ने भाग लिया है तथा इसमें कुल उन्नीस सत्रों का आयोजन किया गया। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने 10 जनवरी को उड़ीसा के तट पर किस बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया? तो ध्यान रखेंगे पृथ्वी सेकंड का। पृथ्वी सेकंड का सफल परीक्षण रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन डीआरडीओ के द्वारा इसका सफल परीक्षण किया गया। यह एक बैलिस्टिक मिसाइल है।
जो इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज से संबंधित है और इसका जो है परीक्षण उड़ीसा के चांदीपुर के इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज से इसका परीक्षण किया गया। तो बात करते हैं डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ का पूरा नाम है डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन। इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान अध्यक्ष समीर वी कामत हैं। इसका आदर्श वाक्य है बलस्य मूलम विज्ञानम। ध्यान रखिए, इसका आदर्श वाक्य है बलस्य मूलम विज्ञानम और प्रतिवर्ष 1 जनवरी को डीआरडीओ दिवस के रूप में मनाया जाता है। कुमारकोम और बेपोर जिन्हें स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में शामिल किया गया है, ये किस राज्य में स्थित है? तो ध्यान रखेंगे कुमारकोम और बेपोर केरल राज्य में स्थित है। इन्हें अभी हाल ही में स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में शामिल किया गया। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2023 की थीम क्या रखी गई है? तो 28 फरवरी 2023 को मनाए जाने वाले राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की थीम रखी गई है global science for global wellbeing. ध्यान रखेंगे global science for global wellbeing इसकी थीम है और यह 28 फरवरी 2023 को मनाया जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारी वीडियो को आप लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।